हेलो गाइस, अगर आप एक प्रोग्रामर हैं तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। आज आपके लिए ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। So myself Harsh, let's get started. Guys, आप कभी प्रोग्राम लिखते समय कोई मॉड्यूल या फंक्शन आपके दिमाग से निकल जाता है, अगर आप उसे भूल जाते हैं तो आप सिंपली क्या करते हैं, आप सिंपली ये करते होंगे कि आप गूगल पे जाते होंगे और उसको सर्च करते होंगे, उसकी डॉक्यूमेंटेशन पढ़ते होंगे। लेकिन अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपके लिए ये बहुत ही हार्ड हो जाएगा। अगर आप एक एक्सपर्ट भी हैं तो आपके लिए एक ये टाइम जो है आपके लिए ज़्यादा जाएगा। तो आज मैं एक एक्सटेंशन बताने वाला हूँ जिससे आप जो है आपका ये काम सिंपल हो जाएगा। आपको एक नोट्स की तरह एक कोड मिलेगा कि आप जिसे समझ सकते हैं, जैसे कि आपने नोट्स लिखा हो अपने। तो उस एक्सटेंशन का नाम है ग्रेपर। तो आज हम देखते हैं कैसे इसको इंस्टॉल करेंगे। तो आपको मैं बता देता हूँ कि वो कैसे काम करना है। आपको सबसे पहले गूगल क्रोम खोलना है और उसमें जो है गूगल में सर्च करना है ग्रेपर। और ग्रेपर में जो है आपकी जो गूगल क्रोम वाली जो है वेबसाइट है उसमें आपको पहुंच जाना है और जो है यहाँ से आप जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। आप कोई दूसरे ब्राउज़र में भी इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। जो ग्रेपर जो है इसके आप वेबसाइट में भी जा सकते हैं और देख सकते हैं इसमें क्या-क्या है। आप यहाँ पे वेबसाइट में भी पहुँच सकते हैं। पहले आप अगर इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको बता देता हूँ ये कैसे वर्क करता है। तो अगर यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ what is inheritance in Python, तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ग्रेपर जो है हमको एक ईजिली नोट टाइप का नोट्स, जैसे आप नोट्स बनाते हैं ना, वैसे आपका जो है एक दे दिया है जिससे आप देख सकते हैं कोड। यहाँ पे लिखा है the above program is without using inheritance and with the use of inheritance is below. तो यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं और समझ सकते हैं। जैसे आप नोट्स बनाते हैं ना, वैसे ये भी एकदम सिंपल तरीके से है, इसको आप बहुत ही सिंपल तरीके से समझ सकते हैं। तो गाइज़ ये था एक एक्सटेंशन जो कि आपको बहुत ही काम आने वाला है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको कोई क्वेरी है तो कमेंट पे बताइए। Thank you guys, have a good day.